भूत प्रेत से जुड़े कई किस्सों और कहानियों को हम लोगों ने सुना है। हालाँकि भूत प्रेत और आत्माओं के रहस्य से अब तक पर्दा नहीं उठ पाया। वहीं देश दुनिया में ऐसे कई लोग हैं जो इस बात का दावा करते हैं कि उन्होंने भूतों को देखा है। पैरानॉर्मल एक्सपर्ट के मुताबिक मरे हुए इंसान की आत्मा उसके शरीर के खत्म होने के बाद भी जिंदा रहती है। यही आत्मा अपने अस्तित्व को अजीबोगरीब ढंग से व्यक्त करने की कोशिश करती है। इसे ही भूत प्रेत कहा जाता है। हम में से कई लोग जब रात के समय अंधेरे में होते हैं तो ये महसूस होता है कि कोई हमको ऑब्जर्व कर रहा है। वहीं जिन लोगों ने भूतों को देखने का दावा भी किया है, उनमें से ज़्यादातर लोगों ने उन्हें रात के समय में ही देखा है। ऐसे में सवाल है कि आखिर भूत प्रेत रात के समय में ही क्यों दिखते हैं, दिन के समय में वे क्यों नहीं दिखते? आइए जानते हैं इस रहस्य के बारे में। भूत प्रेत को लेकर विभिन्न मान्यताएं और दृष्टिकोण हैं। भूतों पर यकीन करने वाले लोगों की माने तो जिन लोगों की कोई महत्वपूर्ण इच्छा पूरी नहीं हो पाती या उनकी असमय मृत्यु होती है तो वही लोग भूत बनकर भटकते रहते हैं। लंबे समय से कई पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर रहस्यमय स्थानों पर जाकर भूत प्रेतों की तफ्तीश करते आ रहे हैं। हालाँकि गौर करने वाली बात यह है कि जितने भी पैरानॉर्मल एक्सपर्ट होते हैं वे रात के समय ही प्रेत आत्माओं की तलाश में निकलते हैं। अब तक जितने भी लोगों ने भूत प्रेत देखने का दावा किया है उन्होंने उन्हें रात के समय में ही देखा है। दिन के समय में उनका प्रभाव कम हो जाता है। इसके पीछे की वजह को लेकर पैरानॉर्मल एक्सपर्ट ने एक थ्योरी दी है। उनके मुताबिक भूत प्रेत रात के समय इसलिए दिखते हैं क्योंकि उस दौरान काफ़ी शांति होती है। रात के वक्त इलेक्ट्रॉनिक डिस्टर्बेंस भी काफ़ी कम होती है। पैरानॉर्मल एक्सपर्ट का यह भी कहना है कि दिन के समय अत्यधिक इलेक्ट्रॉनिक डिस्टर्बेंस भूतों की ऊर्जा को डिस्टर्ब कर देती है। यही एक बड़ा कारण है जिसके चलते भूत प्रेत रात के समय सक्रिय होते हैं, ना कि दिन में। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।